हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका हमारे यूट्यूब चैनल Sandhya Gyan में स्वागत है। मैं आपके लिए लेकर आ चुका हूँ स्टैटिक जीके का पार्ट 20। ठीक है बच्चों, अगर अभी तक आपने हमारे सभी पार्ट नहीं देखे हैं तो जाकर प्लेलिस्ट में देख लीजिए। ठीक है, तो अभी तक हमारे आपने हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए। तो ठीक है बच्चों, समय नहीं गंवाते हुए चलिए मैं हम आपका क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। अमरनाथ गुफा स्थित है जम्मू कश्मीर में, उत्तराखंड में, तिब्बत में, हिमाचल प्रदेश में। इसका सही आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर में। बताइए, माउंट एवरेस्ट स्थित है नेपाल में, चीन में, भारत में, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा नेपाल। आगे बताइए, पटना स्थित पत्थर की मस्जिद के निर्माणकर्ता है शेर शाह सूरी, इब्राहिम शाह, परवेज शाह, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा परवेज शाह। ठीक है, आगे चलते हैं। बताइए, कवि चित्रकार मोलाराम चित्रकला किस शैली के लिए प्रसिद्ध है? बसौली, कांगड़ा, गुलेर, गढ़वाल। तो गढ़वाल के लिए प्रसिद्ध शैली है। ठीक है, मोलाराम चित्रकला के लिए। आगे चलते हैं। बताइए, जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है? महावीर, पार्श्वनाथ, नेमिनाथ, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा महावीर को माना जाता है। ठीक है, जैन धर्म का वास्तविक संस्थापक। आगे चलते हैं। बताइए, श्रावण बेला, श्रावण बेलगोला में गोमतेश्वर की मूर्ति का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा चामुंड राय ने करवाया था। ठीक है, गोमतेश्वर की मूर्ति का निर्माण चामुंड राय ने करवाया था। आगे चलते हैं। बताइए, विश्व के सात नए अजूबों में एक चीचेन इट्जा को सम्मिलित किया गया है। ठीक है, बताइए यह कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा मैक्सिको में स्थित है। ठीक है, चीचेन इट्जा, आप गूगल पे सर्च मार के देख सकते हैं उसका मूर्ति। आगे चलते हैं। बताइए, सांची का महान स्तूप है उत्तर प्रदेश में, आंध्र प्रदेश में, अरुणाचल प्रदेश में, मध्य प्रदेश में। इसका सही आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। ठीक है, सांची का स्तूप मध्य प्रदेश में स्थित है। आगे चलते हैं। बताइए, अजंता की गुफाएं कहाँ स्थित है? महाराष्ट्र, बिहार में या मध्य प्रदेश या गुजरात। तो इसका सही आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र में स्थित है अजंता की गुफाएं। ठीक है, अब बताइए, कपास का सबसे ज़्यादा उत्पाद किस देश में होता है? चीन, मिस्र, अमेरिका, भारत। इसका सही आंसर हो जाएगा अमेरिका में होता है, ठीक है, कपास का सबसे ज़्यादा उत्पादन। ठीक है, आगे चलते हैं बच्चों। बताइए, आर्य समाज के संस्थापक कौन थे? राजा राम मोहन राय या फिर महावीर स्वामी या अब्दुल लतीफ़ या फिर दयानंद सरस्वती। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दयानंद सरस्वती, ठीक है, दयानंद सरस्वती जी ने आर्य समाज की स्थापना की थी। ठीक है, आगे चलते हैं। बताइए, वेद समाज के संस्थापक का नाम बताइए। राजा राम मोहन राय या दयानंद सरस्वती या के श्रीधरालु नायडू या फिर केशव चंद्र सेन। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बच्चों के श्रीधरालु नायडू ने ही वेद व्यास की स्थापना की थी। ठीक है, आगे चलते हैं। बताइए, इनमें से किस शहर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है? बताइए, पहला कोयम्बटूर, मदुरई, बंगलुरु, चेन्नई। इसका सही आंसर हो जाएगा कोयम्बटूर। ठीक है बच्चों, कोयम्बटूर को दक्षिण भारत का मैनचेस्टर कहा जाता है। आगे चलते हैं। बताइए, तुगलक वंश का संस्थापक कौन था? गयासुद्दीन तुगलक, फिरोज तुगलक, सुल्तान महमूद या फिर मोहम्मद तुगलक। इसका सही आंसर हो जाएगा गयासुद्दीन तुगलक था। ठीक है, तुगलक वंश का संस्थापक। आगे चलते हैं। बताइए, ग्यारह इक्यानवे ईस्वी में तराइन का युद्ध जो कि मोहम्मद गौरी और किसके बीच हुआ था? तो उनका नाम था पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुआ था। ठीक है, आगे चलते हैं। बताइए, भारतीय संविधान के निर्माता किसे कहा जाता है? तो इसको सभी लोग जानते होंगे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को कहा जाता है। ठीक है, भारतीय संविधान के निर्माणकर्ता। अच्छा, आप हमको ये बताइए कि भारतीय जो संविधान है वो कितने दिन में पूरा हुआ था? ठीक है, आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। आगे चलते हैं। बताइए, कत्था बनाने हेतु किस पेड़ की लकड़ी का प्रयोग होता है? साल, बीसीडी या साजा या बबूल या खैर। कत्था तो आप लोग जानते होंगे जो पान में लगाया जाता है लाल होने के लिए, ठीक है, वही तो वो आता है आपके खैर से। ठीक है, आगे चलते हैं। बताइए, गुप्त काल के किस शासक को कविराज कहा जाता है? श्रीगुप्त, स्कंदगुप्त, समुद्रगुप्त या चंद्रगुप्त द्वितीय। इसका सही आंसर हो जाएगा समुद्रगुप्त को कहा जाता है। ठीक है, कविराज। आगे चलते हैं। बताइए, यंग हस्बैंड मिशन क्यों भेजा गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जो तिब्बत में रूस का षड्यंत्र विफल करने के लिए यंग हस्बैंड मिशन भेजा गया था। ठीक है, आगे चलते हैं, बताइए मैग्सेसे पुरस्कार विजेता पहले भारतीय कौन थे, उनका नाम बताइए। क्या इंदिरा गांधी थे या विनोबा भावे, किरण बेदी या टी एन शेषन? इसका सही आंसर हो जाएगा विनोबा भावे। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही बच्चों, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।